हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK देखो बाई DK में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको MDM SNA account से संबंधित एक वीडियो लेकर आपके सामने आए हैं कि हम अपने MDM के SNA account में जो हमें केनरा बैंक में सरकार द्वारा खोलकर दिया गया है, उसमें हम पहली बार LOGIN कैसे करेंगे, क्योंकि हमने जो ईमेल आईडी दी थी और मोबाइल नंबर दिए थे तो हमारी ईमेल आईडी पर केनरा बैंक का एक ईमेल आ रखा है। उसमें हमारा यूज़र नेम है, हमारी ईमेल आईडी जो हमने लिख कर दी थी, और हमारा पासवर्ड भी ईमेल के द्वारा उसी के साथ लिखा हुआ है। जैसे आप साइड में देख रहे हैं, ऐसा ईमेल आपके ईमेल पर आया हुआ है। लगभग सितंबर के माह में आया है, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस के आसपास वो सभी के पास आया है। जब आपने चेकर और मेकर के नाम, mobile number, email ID, date of birth लिख कर दिए थे, तो सरकार ने आपकी ईमेल आईडी पर आपका यूज़र नेम जो आपका ईमेल आईडी रहेगा, मेकर का भी और चेकर का भी, और आपका पासवर्ड भी इन्होंने बनाकर भेज दिया है कि आप इससे पहली बार LOGIN करें। जैसे आप साइड में देख रहे हैं कि देखिए यहाँ केनरा बैंक का ईमेल आ रखा है, मैंने इसका स्क्रीनशॉट ले रखा है। यहाँ देख लीजिए हमारी ईमेल आईडी लिखी है ऊपर यूज़र नेम में, और नीचे एक छोटे बड़े कैपिटल लेटर्स में जो है कुछ अंक भी हैं और एक पासवर्ड भी दिया हुआ है। तो हमें यूज़र नेम में डालना है अपना ईमेल आईडी, भले वो मेकर का हो या चेकर का हो, ठीक है। और ये जो पासवर्ड दिया है ये पहले हमें डालना पड़ेगा और LOGIN करना पड़ेगा, और फिर हमें एक नया पासवर्ड बनाने का ऑप्शन वहाँ खुल जाएगा। तो चलिए ये काम कैसे करेंगे आज की वीडियो में सिखाते हैं आपको। तो हम चलते हैं, पहले गूगल को ढूंढ लेते हैं, और ये गूगल हमको मिल गया है, और यहाँ सर्च कर लेते हैं CSS portal Canara bank. ये ऊपर लिखा देखो आ गया, यहाँ क्लिक कर देते हैं, और यहाँ लिखा हुआ है सी एस एस एप्लीकेशन, यहाँ क्लिक कर देते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद देखो ऊपर क्या लिखा, click here to log in in C S S application. तो हम यहाँ क्लिक कर देते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद थोड़ा टाइम लेगा ये, कुछ इस प्रकार से खुलकर देखो आ जाएगा। अगर आपका मोबाइल डेस्कटॉप साइट पर नहीं है तो इसे कर लेंगे, देखो यहाँ ऐसे कर लेंगे इसको। ऐसा करने के बाद देखो यहाँ लिखा हुआ है, आप ध्यान से यहाँ देख लीजिए, यहाँ यूज़र नेम लिखा हुआ है, यहाँ पासवर्ड लिखा हुआ है, और ये कैप्चा यहाँ फिलअप करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ डाल लेता हूँ जो हमारी ईमेल आईडी पर आया था, यानी हमारा यूज़र नेम। यूज़र नेम सभी का जो आपने ईमेल आईडी लिख कर दी थी वही रहेगा।
इसका अवश्य ध्यान रखें, आपका यूज़र नेम आपकी ईमेल आईडी रहेगा, भले ही चेकर का हो या फिर मेकर का हो। मैं यहाँ एक मेकर के द्वारा जो ईमेल आईडी पर आया था उसका पासवर्ड और यूज़र नेम उसको लॉगिन कर कर दिखा रहा हूँ। सेम तरीका रहेगा चेकर का। आप चेकर का भी ऐसे ही उसकी ईमेल पर देख करके ऐसे ही लॉगिन करेंगे और उसका भी नया पासवर्ड बना लेंगे। यूज़र नेम आपका वही रहेगा, ये बदलने वाला नहीं है, ठीक है। जिस किसी की भी यूज़र नेम और ईमेल आईडी जो है वो गलत हो रखी है, उसको अपने बीआरसी महोदय से मिल करके सही ईमेल आईडी दे दीजिए ताकि वो सही ईमेल आईडी हो जाए और आप उससे लॉगिन कर पाएँ, वरना आप लॉगिन नहीं कर पाएंगे। चलिए मैं डाल लेता हूँ यहाँ ईमेल आईडी और वो पासवर्ड। देखो यहाँ मैंने डाल लिया यूज़र नेम है ईमेल आईडी मेकर की, और यहाँ पासवर्ड जो हमारे ईमेल आईडी पर आया था वो डाल दिया है और एक कैप्चा यहाँ फिलअप कर दिया है और यहाँ लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ लॉगिन करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी चला जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ डालना होगा। चलिए हम ओटीपी ले लेते हैं। यहाँ हमने ओटीपी डाल दिया है और यहाँ वैलिडेट कर देते हैं। यहाँ वैलिडेट करने के बाद देखिए क्या है, हमने उस ओटीपी को वैलिडेट कर दिया है। अब आप यहाँ देख लीजिए, यहाँ लिखा हुआ है करंट एंटर करंट पासवर्ड, यानी जो पासवर्ड आपकी ईमेल आईडी पर आया हुआ था वो आपको ऊपर डालना है। एंटर न्यू पासवर्ड, जो पासवर्ड आप बनाना चाहते हैं वो यहाँ भी डालेंगे और यहाँ भी डालेंगे। पासवर्ड आपका एट करेक्टर से ज़्यादा होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो हम ऊपर डाल लेते हैं जो हमारा पासवर्ड जो है ईमेल आईडी पर आया हुआ था वो। यहाँ जो आपको नया पासवर्ड बनाना है वो डाल लीजिए। यहाँ मैंने यहाँ डाल लिया ऊपर जो हमारा पासवर्ड आया था ईमेल आईडी वो, यहाँ हमने नया पासवर्ड एक बार यहाँ डाल दिया है और एक बार नीचे डाल दिया है। तो हम सेट पासवर्ड पर जाएंगे और यहाँ क्लिक कर देंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद देखो ऊपर आ गया है लिखा हुआ, ये देख लीजिए यहाँ password reset successfully, please click here to log in again with new password. अब आप नए पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। ये हमने यूज़र नेम में हमने ईमेल आईडी डाल दी है, पासवर्ड जो नया बनाना वो डाल दिया है और यहाँ कैप्चा फिलअप कर दिया है और यहाँ लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ लॉगिन करने के बाद एक बार पुनः आपके पास ओटीपी जाएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर, उसको आप यहाँ डालेंगे और वैलिडेट करेंगे। चलिए हम ओटीपी ले लेते हैं। मैंने यहाँ ओटीपी डाल दिया है और यहाँ वैलिडेट पे क्लिक कर देते हैं।
अभी एक ऐसा पेज आपके सामने आ जाएगा, इसको यहाँ क्लोज कर देंगे आप। ये देख लीजिए आपका पूरा विवरण देखो खुलकर आ गया है। यहाँ आपके स्कूल का नाम लिखा हुआ है, ठीक है। ये हमारे मित्र का एक स्कूल है, उसका नाम लिखा है यूपीएस सुसाड़ी खुर्द। ये आपके यहाँ देख लीजिए बैलेंस लिखा हुआ है, ये मिड डे मील हरिद्वार लिखा हुआ है, और ये आपका एजेंसी यूनिक कोड है जो आपका SNA ACCOUNT है एमडीएम का, U K S A double zero double zero पचपन बयालीस, ठीक है। इतना उनके सामने जो है ये आया हुआ है। यहाँ स्कीम लिखी हुई है directorate of mid day meal Uttarakhand छब्बीस जीरो पाँच, ठीक है। अब आप यहाँ देख लीजिए यूजर का नाम लिखा है यहाँ A M A A oblique M, यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन मेकर, तो यहाँ मेकर लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ ऊपर जो है बहुत सी बातें लिखी होती है, देख लीजिए यहाँ ये सब, ये देख लीजिए यहाँ लिखा हुआ है यूज़र नेम, उसका नाम लिखे मिलेगा, जो हमारे मेकर हैं उसका नाम लिखा मिलेगा, उनकी ईमेल आईडी लिखी मिलेगी, ठीक है। तो चलिए हम चलते हैं कहाँ, देखो यहाँ साइड में जो है, जब आप यहाँ देखो मीनू पे मीनू लिखा हुआ है यहाँ, तो हम आपको दिखाते हैं कि आप कैसे वेंडर क्रिएट करेंगे, आप वेंडर को कैसे ऐड करेंगे वो भी आपको हम दिखाते हैं। देखिए यहाँ क्लिक करेंगे ऐसे, और हमारे यहाँ टैब देखो खुलकर देखो आ जाती हैं, यहाँ हमारे टैब खुलकर आ जाएंगी। जैसे हम यहाँ पेमेंट पे क्लिक करेंगे, पेमेंट पे क्लिक करेंगे ऐसे यहाँ, ये देखें यहाँ, तो हमारे सामने टैब देखो खुलकर देखो आ जाती है, बेनिफिशरी, वेंडर और पेमेंट फाइल। हम वेंडर पे क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ हमारी और तीन टैब खुलकर देखो आ गई हैं। यहाँ क्लिक करते ही ये देखें यहाँ वेंडर रजिस्ट्रेशन, आप यहाँ क्लिक कर देंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद देख लीजिए यहाँ जो है आपके सामने क्या लिखा गया है, सेलेक्ट स्कीम। तो यहाँ क्लिक करेंगे और ये स्कीम को सेलेक्ट ऐसे कर लेंगे और यहाँ देखो यहाँ चिन्ह एक बना हुआ है फैच, यहाँ फैच पे क्लिक कर देंगे। यहाँ फैच पे क्लिक करने के बाद देखो यहाँ लिखा हुआ है ऐड न्यू वेंडर, तो हम यहाँ क्लिक कर देंगे ऐड न्यू वेंडर पर। ऐड न्यू वेंडर पे क्लिक करने के बाद देखो ऊपर हमारे सामने क्या खुलकर देखो आ जाता है। यहाँ डालना हमें अकाउंट नंबर, ठीक है, यहाँ अकाउंट नंबर डाल देंगे और यहाँ डाल देंगे आईएफएससी कोड, जिसको भी आप वेंडर बनाने जा रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ भोजन माता को वेंडर बनाने जा रहे हैं तो उसका अकाउंट यहाँ डालता हूँ, आईएफएससी कोड यहाँ डालता हूँ, ठीक है। चलिए डाल लेता हूँ मैं। डाल लिया है खा, खाता संख्या भोजन माता की और ये आईएफएससी कोड उसके बैंक का, और यहाँ प्रोसीड पे क्लिक कर देते हैं।
प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद एक ऐसा फॉर्म हमारे सामने खुलकर आ जाएगा। ये देखिए यहाँ यहाँ आपको उसका नाम लिखना है भोजन माता का, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ लिखनी पड़ेंगी, ठीक है। वो आपको यहाँ सारी चीज़ें लिखनी होंगी ताकि जो है यहाँ दिक्कत ना हो। यहाँ पिन नंबर आ जाएगा, ये यहाँ रोल कर लेंगे, ठीक है। यहाँ जो मैंडेटरी चीज़ है वही बता रहा हूँ आपको मैं, जो चीज़ें मैंडेटरी हैं। यहाँ नाम आ जाएगा भजन माता का, उसका आप यहाँ नाम लिख देंगे, ठीक है। यहाँ नाम लिख दिया हमने। यहाँ देखिए वेंडर टाइप, यहाँ तीन चीज़ें खुल कर आ जाएंगी, कमर्शियल, इंस्टीट्यूशन, एनजीओ, पर्सनल और स्मॉल बिजनेस। तो हम यहाँ पर्सनल पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। और यहाँ एड्रेस भर लेंगे, भोजन माता जो एड्रेस होगा यहाँ भर लेंगे आप। यहाँ देखिए एड्रेस पे यहाँ क्लिक कर देंगे, जो उसके गांव का नाम होगा यहाँ लिख देंगे आप, ठीक है। यहाँ डोमिसाइल सेलेक्ट कर लेंगे, उत्तराखंड कर लेंगे ऐसे। यहाँ डोमिसाइल आपका डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा, यहाँ यहाँ हरिद्वार डाल दें। ये अकाउंट नंबर पहले देखो लिखा आ गया है और एफ सी कोड भी लिखा आ गया है। और यहाँ ऐड वेंडर पे क्लिक कर देंगे। यहाँ आप फिर चेकर की आईडी पर जाएंगे और उसको अप्रूव कर देंगे, ठीक है। तो इतना काम करना है आपको वेंडर को रजिस्टर करने के लिए। ये सेम प्रक्रिया आपको चेकर के साथ भी होगी और चेकर पर जाकर आप वहाँ अप्रूव पे क्लिक कर देंगे और ये वेंडर जो है अप्रूव हो जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।